आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम सौ प्रतिशत बेसन आप घर पे कैसे बना सकते हैं, बहुत ही हाइजीन तरीके से। और आपको पता है कि आप घर पे बेसन बना रहे हैं तो एकदम शुद्ध है वो, और बहुत आसानी से आप इसे घर पे बना सकते हैं। ये देखिए टेक्सचर आप देख सकते हैं बेसन का, एकदम बाज़ार जैसा लग रहा है और घर पे बनाया है तो एकदम शुद्ध है। नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा वर्मा आपका Sushma ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बेसन बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 500 ग्राम चना दाल ली है और ये अनपॉलिश दाल है चना दाल, आप कोई भी चना दाल ले सकते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई पे अब इसको मैं लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर लूँगी। पाँच से छः मिनट पे इसको ये ड्राई रोस्ट हो जाएगा। लगातार चलाना है, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, इसीलिए आपको यहाँ पे इसको लगातार चलाते रहना है। तो ये देखिए यहाँ पे ये ड्राई रोस्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि ड्राई रोस्ट हुआ है कि नहीं, तो एक चना दाल आप दांत के नीचे काट के देख सकते हैं। अगर वो कट रही है, क्रंची हो रही है, तो ये अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पे इसको हमें अब अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो यहाँ देखिए ये अच्छे से भुन के तैयार है। गैस को बंद करके यहाँ मैंने इसको बाउल में निकाल लिया है और इसको बिल्कुल ठंडा कर लिया। आप देख सकते हैं अच्छे से ये दाल रोस्ट हो चुकी है। तो अब आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने मिक्सर ले लिया है और अब सबसे ख़ास बात, जब आप चना दाल पीस रहे हैं तो आपको यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा डाल के पीसना है। एक साथ अगर पीसेंगे तो आपकी मिक्सी भी ख़राब हो सकती है, क्योंकि ये दाल है। तो थोड़ा-थोड़ा डाल के पीसें और एकदम इसको बारीक पीसना है। तो यहाँ मैं थोड़ा-थोड़ा डाल डाल के इसको पीस के तैयार करूँगी। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसको मिक्सर में डाल दिया है। चलिए इसको एकदम फाइन पीस के तैयार करते हैं। तो यहाँ मैं इसको ढक्कन को बंद कर देती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने इसको पीस लिया है, ये देखिए। तो यहाँ ये बिल्कुल पीस के तैयार है और ये एकदम फाइन नहीं है, इसको हमें अभी आगे छानना है। तो सबसे पहले यहाँ मैं इसको अभी देखिए सारा पीस लूँगी। आप देख सकते हैं अभी एकदम ये फाइन नहीं है। तो सारा मैं इसको अभी पहले पीस लेती हूँ सारी दाल को। ये देखिए दरदरापन अभी दिख रहा है इसमें। तो सारी दाल को पीस लेते हैं और इसको मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। तो यहाँ देखिए सारा जो है प्लेट में मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो यहाँ देखिए सारी दाल मैंने पीस के तैयार कर ली है। अब अगर आप बेसन के Laddoo बना रहे हैं तो ये बेसन जो ये टेक्सचर है एकदम परफेक्ट है बेसन का Laddoo बनाने के लिए, क्योंकि बेसन के Laddoo बनाने के लिए हमें थोड़ा सा मोटा बेसन चाहिए होता है। तो ये दानेदार वाला बेसन है और इससे जो Laddoo हैं बहुत ही बढ़िया बनेंगे, एकदम दानेदार बनेंगे। तो आप इससे बेसन के Laddoo बना सकते हैं। लेकिन अब हम इसको पूरा बेसन बना रहे हैं अच्छे से एकदम फाइन वाला, तो यहाँ मैं इसको छान के यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके इसको छान लेंगे। तो यहाँ इसको छानना ज़रूरी है, तभी एकदम बाहर वाला बेसन होएगा। तो यहाँ पे इसको देखिए इस तरीके से चलाते हुए मैं छान लेती हूँ।
तो यहाँ पे क्या होगा, एकदम फाइन पाउडर निकल के आ जाएगा और जो बाकी पाउडर बचेगा उसको हम दोबारा दोबारा से मिक्सी में पीस के तैयार कर लेंगे। तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ उसका टेक्सचर। ये देखिए एकदम फाइन पीस के, देखिए एकदम छन के ये आ गया है, एकदम फाइन हो गया है, बहुत ही सॉफ्ट लग रहा है छूने में। तो एक बार आप ज़रूर घर पे ट्राई करिए इस होली। बाहर से बेसन लाने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आपके घर पे चना दाल है तो आप फटाफट से बना सकते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, अब ये देखिए दाल जो ये बच गई है इसको हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए सारी दाल मैंने पीस के यहाँ पे तैयार कर लिया और देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट यहाँ पे जो है बेसन दिख रहा है, एकदम टेक्सचर इसका बहुत ही स्मूथ है। तो यहाँ सारा जो है बेसन अब ये जो बच गया है जो दरदरा, उसको भी हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं कितना इसका टेक्सचर स्मूथ आ रहा है। बहुत ही बढ़िया बेसन बना के आप घर पे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है, छान लिया है, एकदम बाज़ार जैसा इसका टेक्सचर आ चुका है। तो इस होली आप घर पे ही बनाएं और घर में कोई भी रेसिपी है आप इसे बना सकते हैं, पकौड़े हैं, चाहे कोई भी चीज़ है, कढ़ी है। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताइएगा। Thank you.